जब भी नया नया चैनल बनाते हैं ना तो कंटेंट को डिसाइड कर पाना बहुत मुश्किल होता है। थंबनेल भी लगाना हम सीख लेते हैं बड़े क्रिएटरों का देख के, टाइटल डालना भी सीख लेते हैं, डिस्क्रिप्शन डालना भी सीख लेते हैं, कीवर्ड्स डालना भी सीख लेते हैं, सब कुछ सीख लेते हैं, लेकिन कैसी वीडियो अपलोड करें, किस प्रकार का कंटेंट क्रिएट करें, किस प्रकार की वीडियो डालें, किस प्रकार की वीडियो ना डालें, किस प्रकार का कैटेगरी अपना चीट करें, किस प्रकार का कैटेगरी ना चीट करें, ये डिसाइड कर पाना एक न्यू क्रिएटर के लिए बहुत मुश्किल का काम है, जिसके डिसाइड न कर पाने के कारण जो न्यू क्रिएटर होता है वो यूट्यूब में सक्सेस नहीं हो पाता। अगर यही गलती को नया नया जो क्रिएटर आता है वो अपने फर्स्ट चांस में ही अपनी गलती को पकड़े और उस पे सुधार कर ले तो यूट्यूब में ग्रो होने में उसको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन वो ग्रो कैसे हो पाएगा, क्योंकि वो उसकी जो मेन गलती उसको बताने वाला कोई नहीं होता। जब वो एक साल, दो साल, तीन साल मेहनत करते हैं, मेहनत करते करते काफी दिन यूट्यूब में अपना टाइम लॉस कर देते हैं, तब उनको लास्ट में पकड़ में आता है कि हमारी किस गलती के कारण हमारे वीडियो में व्यूज नहीं आ रहे, हमारा चैनल ग्रो नहीं हो रहा। गाइज राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं हूं Nirmala, Nirmala Singh my first blog में आप सभी लोगों का welcome है। आप सभी लोग कैसे मांस रखते हैं? आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों पे व्यस्त होंगे। गाइज देखो, जब नया नया क्रिएटर यूट्यूब में आता है, जैसे मुझे ही मान लीजिए, मैं अपनी ही गलती आप लोग बता दूं, और बहुत सारे ऐसे चैनल मैं देखी हूँ जो नए नए आए हैं और उनको ये डिसाइड करना मुश्किल हो रहा है, ये डिसाइड नहीं कर पाते कि हम किस प्रकार की कैटेगरी पे काम कर पाएंगे, किस प्रकार की कैटेगरी पे नहीं, किस प्रकार का कंटेंट हम क्रिएट करें, किस प्रकार का नहीं, किस प्रकार की वीडियो हम अपलोड करें, किस प्रकार की नहीं। ये डिसाइड कर पाना एक न्यू क्रिएटर के लिए बहुत बड़ी बात है। अगर एक न्यू क्रिएटर चैनल स्टैंड करते ही, आईडी बनाते ही अगर ये डिसाइड कर ले कि वो किस प्रकार के कंटेंट पे काम कर पाएगा, किस प्रकार के कंटेंट पे नहीं, किस प्रकार की वीडियो अपलोड कर पाएगा, किस प्रकार की नहीं, अगर इस गलती को सुधार कर ले, ये कंटेंट वो अपना डिसाइड कर ले, तो उसको यूट्यूब में सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता, वीडियो वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता। तो गाइज अगर आप लोग न्यू क्रिएटर हैं, आप लोगों को वीडियो में व्यूज नहीं आ रहे, आप लोग परेशान हो गए हैं और आप लोगों के चैनल मोनेटाइज नहीं हो, अगर मोनेटाइज भी हो गए, वीडियो में व्यूज नहीं आ रहे, आप लोगों को किस गलती के कारण वीडियो में व्यूज नहीं आ रहे, क्योंकि आपकी जो मेन गलती होती है थंबनेल वाली, वो आप अच्छा लगाना सीख गए, टाइटल भी अच्छा डाल रहे हैं, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन भी अच्छा डाल रहे हैं, कीवर्ड्स। तो अब आपके वीडियो में व्यूज क्यों नहीं आ रहे? आखिर वीडियो में व्यूज ना आने का मेन रीजन क्यों है? क्यों नहीं चैनल ग्रो हो रहा है? तो आज तक आप लोगों को कोई भी यूट्यूबर ये नहीं बताया होगा कि जब भी नया चैनल स्टैंड करो तो किस तरीके से काम करो, किस तरीके से ना काम करो। ओनली वो ये वो लोग बड़े-बड़े क्रिएटर ये बताते हैं वाईटी स्टूडियो में ये सेटिंग ऑन करो, वाईटी स्टूडियो में वो सेटिंग ऑन करो, वाईटी स्टूडियो की पांच सेटिंग ऑन करो, वाईटी स्टूडियो की दस, दस सेटिंग ऑन करो, इतना बस बताते हैं। लेकिन जो मेन पॉइंट है वो बड़े क्रिएटर नहीं बताते। क्यों नहीं बताते? अगर वो अपना मेन पॉइंट आप लोगों को बता देंगे तो आप लोग उस सक्सेस हो जाओगे, आप लोगों के वीडियो में व्यूज आने लग जाएंगे। तो आप लोग उन बड़े क्रिएटरों के वीडियो को देखने नहीं जाओगे। जब देखने नहीं जाओगे तो उनके वीडियो में व्यूज कैसे आएंगे? इसीलिए वो अपने वीडियो में व्यूज लाने के लिए आपको सीधी रास्ता ना बता के, आपको रियलिटी ना बता के, सही तरीके ना बता के वो आपको इधर उधर इधर उधर घुमा रहे, घुमा फिरा के बता रहे हैं, ताकि आप लोग उनकी हर एक दिन आने वाली वीडियो को वॉच करें। जब आप लोग उनकी हर एक दिन आने वाली वीडियो को वॉच करेंगे तो उनके वीडियो में व्यूज आएंगे। आप लोगों को उनके वीडियोस कोई बेनिफिट हो रहा है या नहीं हो रहा, आप लोगों का चैनल ग्रो हो रहा है या नहीं हो रहा, उनको इससे कोई लेना देना नहीं है। ओनली वो आप लोगों से अपने वीडियो में व्यूज लाना चाहते हैं। कौन? जो बड़े क्रिएटर होते हैं। और जो हम जैसे छोटे क्रिएटर हैं, हमारे वीडियो में व्यूज नहीं आते तो हम लोग क्या करते हैं, अपनी गलतियों को नहीं पकड़ते हैं, बड़े क्रिएटरों की वीडियो को देखते हैं कि देखिए आज इन्होंने क्या बताया हमें, आज कौन सी सेटिंग ऑन करनी वाईटी स्टूडियो में, आज कहाँ से हम वीडियो अपलोड करें कि हमारी वीडियो में व्यूज आए, आज कैसा वीडियो अपलोड करें, बस ये हम सेटिंग देखने में लगे रहते हैं और बड़े क्रिएटर सेटिंग बताते हैं। तो आइए मैं आज आप लोगों को मेन पॉइंट बता दूं कि हमारे किस कमी के कारण हमारे वीडियो में व्यूज नहीं आते। तो पहले तो देखो, हम जब भी अपना youtube में चैनल बनाते तो हमारे माइंड में ओनली दो बातें होती हैं, दो बातें गूंजती हैं। वो कौन कौन सी बातें हैं? एक, हमको प्ले बटन चाहिए। हमको अब प्ले बटन के कब मिलेगा? जब सब्सक्राइबर बेस हो जाएगा एक लाख के ऊपर का माना जाता है। तो एक लाख सब्सक्राइबर बेस गेन करने के पीछे हम लोग बिल्कुल पागल पड़ जाते हैं। हमारे समझ में नहीं आता है कि हम अपने चैनल पे कैसा काम करें, कैसा काम ना करें, कैसे सब्सक्राइबर गेन करें, कैसे सब्सक्राइबर ना गेन करें। हम कैसे सब्सक्राइबर गेन करेंगे तो अगले आने वाले समय में जब हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो वो हमारे वीडियो को वॉच करें, ये हम नहीं दिमाग में लगा पाते। तो ये सब्सक्राइबर वाले और चैनल मोनेटाइजेशन, दूसरी बात चैनल मोनेटाइजेशन, जब चैनल हमारा मोनेटाइज हो जाएगा तो हमें पेमेंट आएगी, नहीं तो नहीं आएगी। तो क्या करें, ये दो चीजें पहले आप लोग एक साइड छोड़ दो। आपको चैनल मोनेटाइज और सब्सक्राइबर बेस का चिंता करना छोड़ दो। अब आइए, अब आप जब भी YouTube में अपना चैनल बनाइए तो आप इधर उधर की ताका झांकी मत कीजिए। जैसे कि मैं जैसे कि मैं आज आप लोगों को देखने के लिए मेरे चैनल में सैंतीस हजार आठ सौ प्लस सब्सक्राइबर दिख रहे हैं, लेकिन बात कही जाए तो मेरे वीडियो में व्यूज क्यों नहीं आ रहे? आप लोगों के जैसे मैं भी की थी, क्या आप लोगों के जैसे मैं भी की थी? मेरे भी जब मैं अपना YouTube में चैनल बनाई थी तब मेरे समझ में ये नहीं था कि मैं कैसे वीडियो अपलोड करूं, कैसे वीडियो ना अपलोड करूं, मैं किस प्रकार के कंटेंट में काम कर पाऊंगी, किस प्रकार के कंटेंट पे काम ना कर पाऊंगी। बस मैं क्या थी, जब एक हजार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो हमें YouTube से पेमेंट आने लग जाएगी। मैं इतना बस सुनी थी, मुझे तो ये भी नहीं पता था कि चैनल मोनेटाइज करवाना पड़ता है। और आप लोगों को अब शायद पता हो गया होगा या नहीं हुआ होगा, नहीं हुआ होगा तो जरूर पता कर लीजिए कि चैनल मोनेटाइज जब होता है तब पेमेंट आती। तो अब भाई जब मैं और दूसरी वीडियो देखी कि जब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तभी पेमेंट आएगी, एक हजार सब्सक्राइबर से कुछ नहीं होने वाला। आप भाई हमें ये चैनल मोनेटाइज करवाने के लिए कितना क्या चाहिए, और दूसरी वीडियो देखी, जब दूसरी वीडियो देखी तो पता चला कि चैनल मोनेटाइज मोनेटाइज करवाने के लिए या तो साठ वीडियो से दस मिलियन व्यूज तीन महीने के अंदर नब्बे दिनों में, या तो फिर चार हजार वॉच टाइम और एक हजार सब्सक्राइबर, जब इतना हो जाएगा। तो भाई मेरे तो डेढ़ साल निकल चुके थे साठ वीडियो बनाने में, क्योंकि मैं ज्यादा मतलब YouTube के बारे में मुझे जानकारी नहीं थी, बस मैंने ऐसे ही चैनल बना ली थी। फिर जब मैं YouTube में थोड़ा थोड़ा वीडियो देखने लगी, टाइम देने लगी, यही बड़े क्रिएटर के वीडियो देखने लगी, तो मुझे पता चला कि हाँ चार हजार घंटे एक साल के अंदर या तो फिर नब्बे दिनों के अंदर दस मिलियन व्यूज कंप्लीट हो जाएंगे तब। तो भाई मेरा नब्बे दिन तो निकल चुके थे, नब्बे दिन क्या डेढ़ साल, अब बचे मुझे चार हजार घंटे। अब भाई मुझे चार हजार घंटा पूरा करना है, मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए जैसे तैसे करके, फिर मैं YouTube से पैसे छापने लगूंगी। ये सोच मेरी बिल्कुल गलत निकली, जिसके कारण आज मैं YouTube में मेरा चैनल मोनेटाइज हुए डेढ़ साल हो गए, YouTube से एक रुपए की अर्निंग नहीं कर पाई। मतलब मैं YouTube में ढाई तीन साल अपना समय लॉस कर दी, लेकिन YouTube में मैं से एक रुपए की अर्निंग नहीं कर पाई। क्यों? मेरी गलती के कारण। अगर मैं ये पहले से ही सब कुछ डिसाइड कर लेती, पता करके चैनल स्टैंड करती, तो शायद आज मैं एक नहीं दस पेमेंट ले चुकी होती यूट्यूब से। तो आप लोग सुनिए, जब भी यूट्यूब में अपने चैनल बनाइए तो पहले सब्सक्राइबर बेस और चैनल मोनेटाइजेशन के पीछे मत पड़िए। तीसरा है, आप लोग कभी भी नकल के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि जो नकल करता है वो आगे नहीं बढ़ पाता। और यदि भी नकल करते हो तो इस प्रकार करो, जिसका भी नकल करो उससे डेढ़ गुना दो गुना आगे, दो कदम आगे चल के नकल करो। तभी अगर उसकी आप नकल किए और उससे पीछे की नकल किए तो कुछ सक्सेस नहीं हो पाओगे। अगर यूट्यूब में सक्सेस होना है तो आपको हट के काम करना पड़ेगा यूट्यूब में, और अपने अंदर के टैलेंट को पकड़ के काम करना पड़ेगा। जब आप लोग अपने अंदर के टैलेंट को पकड़ के काम करोगे तो पक्का है आप लोग कुछ हटके दिखाओगे। जब हटके दिखाओगे आप कुछ लोगों को तो लोग आपको सपोर्ट करेंगे, आपके वीडियो को वॉच करेंगे, आपके फैन हो जाएंगे। क्योंकि जो भी मार्केट में हट के आती लोग उसकी ओर दौड़ते हैं, लोग उसकी ओर खींचते हैं। जो भी एक्स वाई जेड कुछ भी ले लो, जो भी मार्केट में नया नया आता है तो लोग उसी की ओर जाते हैं। जो पुराने होते हैं सेम टू सेम होते हैं, घिसे पीटे घिसे पीटे सब एक साइड हो, एक जैसे होते हैं, और घिसे पीटे के बीच में कोई एक भड़कीला चमकीला आ गया तो लोग उसी की ओर दौड़ के जाते हैं, आंख बंद करके वहीं पहुंचेंगे। कोई भी कितना भी मेरा मतलब फैन है, लेकिन जब मैं वहाँ उसको हाईलाइट कुछ दिखेगा तो मुझे छोड़ के वो हाईलाइट मिल जाएगा। अगर YouTube में सक्सेस होना है तो आपको पहले तो हटके काम करना है, और दूसरा YouTube से अर्निंग करने के लिए पहले मत सोचो कि हमें YouTube से अर्निंग करना है, पहले YouTube में सक्सेस होने के लिए सोचो। आप सक्सेस कैसे होंगे? जब हम अपने अंदर के टैलेंट को दिखाएंगे। अब टैलेंट में आपको अपने कंटेंट को पकड़ के चलना है कि हमारे अंदर कौन से कंटेंट को हाईलाइट करने का टैलेंट है। जो भी टैलेंट है आप उसी पे वीडियो डालिए। अगर आपके अंदर वो टैलेंट नहीं है आप लोग उसको पकड़ के मत वीडियो डालिए, नहीं तो आप लोग क्या करोगे, एक दो दिन तीन दिन चार दिन नकल करोगे, पांचवें दिन आप हारी मान जाओगे, आपको कंटेंट नहीं मिलेगा, अपने ही कैटेगरी में आपको ट्रेंडिंग टॉपिक नहीं मिलेगी। जब आपको अपने कैटेगरी में ट्रेंडिंग टॉपिक नहीं मिलेगी मतलब आप लोग यूट्यूब में वीडियो डालना कम कर दोगे, अपना टाइम लॉस कर दोगे, वहीं से आप लोगों की हार हो जाती है। और अगर आप लोग अपने टैलेंट को पकड़ के काम करोगे, आपके एक वीडियो, आप एक पॉइंट सो अगर एक सेंस लाओगे तो आपको दस वीडियो बनाने के लिए अपने आप टॉपिक मिल जाएंगे। जब आपको अपने आप टॉपिक मिलने लग जाएंगे तो आपको वीडियो अपलोड करने में एक भी हिचकिचाहट नहीं लगेगी, वीडियो शूट करने में एक भी टाइम नहीं लगेगा और ट्रेंडिंग टॉपिक पे आप लोग अपने कंटेंट पे काम करोगे। जब ट्रेंडिंग टॉपिक पे आप लोग काम करोगे तो लोग आपके वीडियो को वॉच करेंगे और लोग तभी वीडियो को वॉच करते हैं जब लोगों को कुछ सीखने के लिए मिलता है। नहीं तो फिर चाहे जितना अच्छा भड़कीला थंबनेल लगा लो, चाहे जितना अच्छा टाइटल लगा लो, चाहे जितना अच्छा डिस्क्रिप्शन लगा लो, चाहे जितना searching keywords डालो, लेकिन जिसमें आपके व्यूअर्सों को कुछ सीखने के लिए नहीं मिलेगा, जानने के लिए नहीं मिलेगा, आपके व्यूअर्स आपको वीडियो को वॉच ही नहीं करेंगे। दूसरा, अगर आप लोग youtube में सक्सेस होना चाहते हो, कंटिन्यू वीडियो अपलोड करो। कंटिन्यू वीडियो अपलोड करने के साथ साथ आप एक समय क्लियर कर लो, डिसाइड कर लो कि हम किस समय पे वीडियो अपलोड कर पाएंगे। आप अगर एक दिन जिस समय पे वीडियो अपलोड किए आप उसी नियम के पक्के हो जाइए। अगर youtube में सक्सेस होना है तो आपको अपने नियम के पक्के होके चलना पड़ेगा। जब आप लोग वीडियो कंटिन्यू अपलोड करोगे, एक ही समय पे अपलोड करोगे, अपने ट्रेंडिंग टॉपिक पे, अपने टैलेंट पे काम करोगे, तो youtube में आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा, आपकी अर्निंग भी हो जाएगी और youtube में आपका फेम भी वायरल हो जाएगा। और अगर आप लोग इधर उधर ताका झांकी करोगे, ट्रेंडिंग टॉपिक पे काम नहीं करोगे, अपने टैलेंट को पकड़ के काम नहीं करोगे, कंटिन्यू वीडियो अपलोड नहीं करोगे, एक समय पे वीडियो अपलोड नहीं करोगे, तो फिर चाहे जितना मेहनत कर लीजिए कभी भी youtube में सक्सेस होने वाले नहीं हो, चाहे दिन रात मेहनत कर लीजिए। तो गाइज मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी? अगर जरा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, टेक केयर।